नमस्कार दोस्तो स्वागत आपका हमारे चैनल ओटो इंफिनिटी पर दोस्तो लगजरी, कमफर्टेबल और स्टेटस सिंबल के रूप में अपनी पहचान बनाने वाली सेडान कार्स को इंडियन मार्केट में काफी ज्यादा पसंद किया जाता है इनकी एरोडाइनमिक बोडी, अच्छा बूटी स्पेस और क्लासी लुक इने खास बनाते हैं तो दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको 5 प्रीमियम सेडान्स इन इंडिया के बारे में बताने वाला हूँ जो कम प्राइज में आपको प्रीमियम फील करवाती हैं जिन में आपको कमफर्टेबल सीट्स, बड़ा बूटी स्पेस और सेफटी फीचर्स के साथ-साथ अच्छा माइलिस और प्रीमियम फील भी मिल जाएगा तो दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बैल नोटिफिकेशन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की इंफोर्मिशन आप तक पहुंच सके तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो लिस्ट में नमर फाइफ पोजिशन पर आती है मारूती सियाज मारूती सियाज एक फाइफ सीटर सेडान कार है और इसकी स्टाटिंग प्राइज है 9.30 लेग रुपीज और इसके टोप मोडल की प्राइज है 12.29 लेग रुपीज ये कार आपको कम बजेट में बेस्ट राइड और कमफर्ट जोन देती है और इसमें आपको मिलता है 1.46 लिटर का के 15 स्मार्ट हाइब्रिड पैट्रोल इंजन जो 20 किलोमेटर पर लिटर तक की माईलेज देता है इस पाउरफुल सेडान की मैक्जिमम पाउरव 103 भी एचपी और इसका मैक्जिमम टोर्क अवन 38 एनम ये एलिगेंट कार आपको देती है 510 लिटर का बूटी स्पेस ताकि आपके पूरी फेमिली कमफर्टेबली ट्रेवल कर सके इसके फीचर्स की बात करें तो आपको स्मा डेल्टा, जीटा, एल्फा, एंड सियाज S, सेफटी के लिए इसमें आपको ABS with EBD, चाइल्ड सेफटी, और येर पार्किंग सेंसर, इलेक्ट्रोनिक स्टैबलिटी प्रोग्राम जैसे फीचर्स दिये जाते हैं लिस्ट में नमर 4 पोजिशन पर आती है स्कोडा सलाविया, एक्सिलेंट ड्राइविंग डायनमिक्स और गुडबूट स्पेस के साथ आयने वाली स्कोडा सलाविया इस लिस्ट की नमर 4 पोजिशन पर आती है, सलाविया में 1498 cc का 4 स्लेंडर पैट्रोल इंजन दिया गया जो 147 bhp की max power and 250 nm तक का talk generate करता है, यह 5-seater car है जो 3 variants and 6 color options में available है, इस compact sedan में 8-inch touchscreen infotainment system, 8-inch digital driver display, wireless phone charger, ambient interior lightning, touch-based climate control, sunroof, cruise control and ventilated front seats मिल जाती है और safety के लिए 6 airbag, ABS with EBD, electronic stability control जैसे features आपको दिये गए है 45 liter की fuel tank capacity आपको इसमें मिल जाती है and company 19.47 km per liter तक का mileage claim करती है और storage के लिए 521 liter का large boot space आपको दिया गया है, finally बात करें price की, तो Škoda Slavia की price 10.99 lakh रुपी से चालू हो जाती है लिस्ट में नमबर 3 position पर आती है new Honda City Honda की ये sedan car aerodynamic body के साथ sporty look में आती है, जो काफी attractive है Honda City में 1498 cc का 4-cylinder diesel engine दिया गया है जो 97.89 bhp के max power and 200 nm तक का top produce करता है ये car 5-seater है जो के manual and automatic transmission में available है फीचर्स के बात करें तो new Honda City में आपको Honda का lane watch camera semi-digital instrument cluster with 7-inch screen connected car technology with Alexa remote capabilities entire pressure monitoring system जैसे फीचर्स दिये गए हैं और आपको वही सारे पुराने version के फीचर्स भी मिल जाते हैं जैसे कि touch screen infotainment system with apple car play and android auto climate control, cruise control and sunroof passenger safety के लिए आपको 6 airbags, ABS with EVD, parking sensor with rear view camera and electronic stability control जैसे फीचर्स दिये जाते हैं इस car में 506-liter का large boot space आता है और 40-liter की fuel tank capacity दी गई है mileage की बात करें तो company 24.1 km per liter का mileage claim करती है जो की काफी ज़्यादा बढ़िया है और इस car के बात करें price की तो वो है 11.57 lakh रुपीज और दोस्तों ये price एक्षोरूम price है अगर आप इसमें RTO, insurance and other expenses को add-on करते हैं तो आपकी on-road price लगबग 13.5 lakh रुपे तक बढ़ जाती है लिस्ट में नमर टू पोजिशन पर आती है Volkswagen Virtus भेतरी looks and smart features से less ये शांदार sedan car है इस sedan car में काफी tech features के साथ comfort भी मिलता है इसमें ventilated front seats, ambient lighting, cruise control, auto headlamps and wipers single pen sunroof and 8-inch digital driver display दिया गया है और इसके साथ 10-inch infotainment touch screen with wireless android auto and apple carplay paired with 8 speaker sound system मिल जाता है safety features के बाद करें तो Virtus में 6 airbags, tire pressure monitoring system, rear parking sensor, heel hold assist and child safety जैसे features दिये गए है Volkswagen की इस car में 1500cc का 4-cylinder petrol engine दिया गया है जो 147bhp के max power and 250nm तक का torque पर यूज़ करता है यह automatic या manuals दोनों transmission में available है और इसका boot space है 521-liter का Virtus में 45-liter की fuel tank capacity दी गई है और companies का 19.4 km per liter तक का mileage claim करती है finally बात करे price की तो इसकी price 11.32 lakh रुपी से start हो जाती है दोस्तो लिस्ट में नमबर 1 position पर आती है All new Hyundai Varna Varna Indian market में काफी ज़्यादा पसंद की जाने वाली कार है जिसका 2023 में 11 lakh की एक शोरूम प्राइस स्टार्ट होने वाला नया variant launch हो चुगा है इस कार में 1-liter 3-cylinder turbo petrol engine के साथ-साथ 1.5-liter petrol engine और 1.5-liter diesel engine भी दिया गया है Hyundai Varna में manual, AMT, CVT, DCT, IMT जैसे काफी सारे transmission system के option आपको दिये गए है exterior में Varna में काफी ज़्यादा classy changes किये गए है जिससे ये कार और भी ज़्यादा attractive लगती है और interior में आपको काफी ज़्यादा changes देखने को मिल जाती है ये कार best comfort zone लेके आती है साथ ही में आपको काफी premium feel भी करवाती है तो दोस्तों अगर आप Hyundai की cars को पसंद करते हैं तो आप Varna को भी ज़रूर check out कर सकते हैं तो दोस्तों ये थी हमारी आज की list ऐसे ही best reviews and top list देखने लिए चैनल को subscribe कर लीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में जे हिंद जे वारत